चलिए अब हम देखते हैं exercise 1.2 question first और उसका हम third part solve करने जारें क्या है question? संख्याओं को अभाज गुणन खंडों के गुणन फल के रूप में लिखिए आपको जो संख्या दी है उनके अभाज गुणन खंडों के गुणन फल आपको लिखने है ठीक है? अभी जो एक ट्रेलर मैंने आपको बताया था यह सवाल बिल्कुर उसी ट्रेलर पर आधारी थे या मान ले कि यह उसी प्रकार का एक सम है जो मैंने fundamental theorem की बात की है आधार मुद प्रमे की मैंने बात किये यह वो प्रमे पर ही आधारी थे हमें प्रश्न क्या है? तो मैं क्या करूँआ? इस 3-2-5 के गुणनखन निकाल दूँआ अब दीखे यह भी आधार मुद प्रमे के हम बात कर रहे थे इसमें कहाई शब्द आगया गुणनखन? यह गुणनखन हमने पहले किसी क्लास में आउरेडी पड़े हुए है ठीक है? यह कोई नई चीज हमारे लिए नहीं है हम बहुत अच्छी तरह से गुणनखनों के बारे में जानते हैं यह मानकर चलिए कि हम केवल यहाँ पर उस प्रश्न को दोहरा रहा है अब 38-25, 3825 के हमें अभाज गुणनखनों के गुणनफल लिखना है तो मैं क्या करूँगा? इस 3825 के गुणनखन निकालनों अब गुणनखन निकालने का तरीका क्या है? गुणनखन निकालने का तरीका वेलकुल सेंपल है हमारे पास किसका निकालना है? 3825 का चीके? अब हम क्या करेंगे? यह 3825 है जिसके हम को गुणनखन करने हैं उसमें हम देखेंगे किसी ऐसी संख्या का डिवाइडेशन हो जाए जो अभाज्य हो ठीक है सिंगल नमबर होना जाहिए जिसमें किसी और का डिविजन नहीं होता हो तो सबसे पहले किस पर चलेंगे हम दो पर क्या ये दो से डिवाइड हो सकता है नहीं हो सकता है क्योंकि पीछे क्या है इसने 5 है ये विशम संख्या है दो संख्या है इसको 2 से हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं ठीक है अब हम चलें 3 से क्या इसको 3 से डिवाइड किया जा सकता है इसको हम 3 से डिवाइट कर सकते हैं अब प्रशन ही आया कि 3 से कितनी बार ये डिवाइट होगा तो आपको क्या करना है 3 से इसका डिविजन करके और कितनी बार भाग गया है वो देखना है मैं आपको इज़र slide window के अंदर डिवाइट करना बता रहा हूँ आप समझ ले हम कैसे डिवाइट करेंगे किस से डिवाइट कर रहे है हम 3 से ठीक है अब ये 3 से डिवाइट किया तो देखो पहले 3 है ये 1 टाइम चला गया एक बार इसमें भाग लगा ये 0 आ गया उपर से क्या उतारा आपने 8 फिर इस 3 से इस 8 को डिवाइट करो कितनी बार जाएगा डिविजन 6 दो बार क्योंकि यहां 8 है फिर ये 8 पैसे किसको माइनस कर दिया 6 को कितने बचे 2 क्या इस 3 से इस 2 को भाग लगाया जा सकता है नहीं क्योंकि ये 2 छोटा है और 3 बड़ा है हम क्या करेंगे उपर से ये जो 2 है इसको यहां ले आएगे जब उपर से हमने यहां 2 उतारा तो ये कितना हो गया आपका 22 अब इस 22 में 3 से डिवाइट करेंगे 3 से 22 को अगर डिवाइट करेंगे तो ये जाएगा 7 बार कितना आएगा, 3, 7, 21, यह 21 हो गया, यह minus, फिर यह 2 minus 1 is 1, और यह आपका फिर 0 बचा, अब क्या बचा, यह 1, 3 से फिर divide नहीं होगा, हम इस 5 को नीचे लेकर आएंगे, यह 5 यहाँ आगया, अब इस 3 से 15 को divide करो, तो 3, 5 जा, 15, यह 15 आएगा, यह आपका शेशपल हो गया शुन्य, और यह भागफल आगया, यह भाग लगया, इस तरह से आपको भाग लगाने है, तो जब हम इस 3 का भाग इसमें लगाएंगे, तो कितना आया हमारे पास, 1, 2, 7, 5, आगया 1, 2, 7, 5, अब इस 1, 2, 7, 5 में भी किसी संख्या का भाग लगान है, अब 1, 2, 7, 5 में किसका भाग लगाएंगे, फिर देखें पीशे 5 है, यह विशम संख्या है, इसमें फिर 2 से डिवाइड को होई नहीं सकता, 3 से देखें होगा क्या, हो सकता है, 3 से इसमें डिवाइड हो जाए, हम इसको 3 से डिवाइड करके देखते हैं, चली, अब हम अब 3 से डिवाइड किसको करना है, 1275 को, तो यह जो भाग में नहीं बताया है, ऐसा किसमें लगाना है, आपको 1275 में, ठीक है, इसको मिटा कर मैं इसका भाग लगाना आपको सिखा रहा हूँ, उसके अगले सवाल में हम इस भाग को ऐसे नहीं लगाएंगे, हम सीधे यहां पर बात करें, तब तक आपकी धुरूई प्रेक्टिस हो जाएगी, कि कैसे हम डारेक्ट डिविजन करते हैं, कैसे हम डारेक्ट भाग लगाएंगे, मैं इसको रब करना हूँ, और अब मुझे क्या करना है, यह जो 1275 है, इस 1275 में भाग लगाना है 3 का, यह 1275 और इसमें हम यहाँ पर 2 अंक ले लेंगे, 12, इस 3 का 12 में भाग लगाएंगे, कितनी बार जाएगा, 4 बार, तो यह हो गया, 3 का भाग, 4 बार गया, यह 12 आया, इसको जब हमने माइनस किया, तो यह तो कैंसल हो गया, 0 बचा, अब यहाँ उपर को ने 7, इस 7 को हम यहाँ नीचे लेकर आये, जब आपने 7 को यहाँ नीचे लेकर आये, तो यहाँ किस से डिवाइट करना, 3 से, क्या 3 से 7 में डिवाइट होगा, विल्कुल होगा, क्योंकि 7 3 से बढ़ा है, कितनी बार भाग लगेगा, 2 बार, क्योंकि 2 बार भाग लगाएंगे, तो 6 आएगा, यह हो गया, 7, 6, 6 किसको माइनस किया, कितना बचा, 1, क्या इस 3 से 1 में भाग लग सकता है, बोले, क्या 3 का 1 में भाग लग सकता है, जल्दी बोले, नहीं, नहीं लग सकता है, बिल्कुल सहीए, अब क्या करेंगे, यहाँ पर यह 5 है, इस 5 को यहाँ लेकर आईए, 15 हो गया, अब इस 3 का भाग इस 15 में लगाओ, कितनी बार जाएगा, 5 बार, तो यह हो गया 15, फिर यह 0 बचा, 6 पर 60, यह भागफल हो गया आपका, कितनी बार गया, 425 बार, तो यह आगया 425, यह आपका अगला step हो गया, फिर देखिए पीछे क्या है 5, अब फिर किस से इसको डिवाइड गिया जाएगा इसको देखिए, क्या 3 से डिवाइड होता है, तो ठीक है नहीं, तो आगे बढ़ जाएगी, यह 425 पूर उससे 3 से डिवाइड नहीं होगा, अब जब यह 3 से डिवाइड नहीं होगा, तो किस से डिवाइड करेंगे, 4 से भी नहीं होने वाला है, क्योंकि यह भी विशन क्या है, और 4 कौन सी है, सम है, और 4 से हम डिवाइड करेंगे नहीं, क्योंकि हमको कौन से गुणंखन चाहिए, अब हाज, जिसमें किसी और का भाग नहीं लगता हो, 4 हम लेंगे नहीं, क्योंकि 4 में 2 का भाग लग जाता है, अब हम लेते हैं यहां पर, देखें, 3 में क्या हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं, अब कैसे करेंगे, यह 4 है, यह एक बार जया, यह 3 आया यहां पर, माइनस कितना बचा, 1, 3 से 1 में भागने लगीगा, इस 2 को नीचे लेकर आए, कितना बना, 12, इस 3 से 12 को डिवाइड करिए, 4 बार जाएगा, यह 12 आ गया, कुछ नहीं बचा, उपर से किसको उतारा, 5 को, अब 3 से 5 को डिवाइड करिए, तो 3 बन जा 3, माइनस किया, कितना बचा, 2, अब यह 2 आपका 6 पल आगया, रिमेंडर आगया, अब जब 6 पल आगया, हमारे पास संख्या नहीं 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 किया जा सकता है, ठीक है, तो हम यह 3 नहीं लें किस से डिवाइड होगा? यह डिविजन होगा आपका 5 से, देखे हम 5 से इसको डिवाइड करें, क्या होगा 5 से डिवाइड करने पर? यह सारे एक एक डिविजन आपको मैं यहां पर दिखा रहा हूँ, इसलिए क्योंकि यह पहला संख्या आपका, अगर आप अभी आची त से जिमाग में fit कर लिए तो आगे आपको दिक्कर नहीं आएगी अब 5 से इसको डिवाइड करें चार में तो 5 का भाग जाएगा नहीं तो हम क्या लेगे दो अंक ले लेगे कितने आएं 42 अब इस 42 में 5 से डिवाइड करेंगे तो 5 की टेबल में 42 तो आता नहीं उससे छोटा संख्या ले लेगे कितनी बार डिवाइड होगा 8 बार कितना आएगा 40 इस 5 एड जा 40 ये 40 आ गया इसको माइनस किया 2 में से 0 गये तो 2 और ये 0 बचा आपका अब इस 5 से 2 क्या 5 से डिवाइड होगा तो नहीं होगा क्योंकि ये छोटा है अब हम यहां से 5 को नीचे ले आएगे जब इस 5 को मीचे ले आएगे तो यहां कितना बन गया आपका 25 अब इस 5 से 25 को डिवाइड करिए कितनी बार डिवाइड हुआ फाइड हुआ ये फिर 25 आ गया और आपका 6 पल शूट ने बचा कितनी बार डिवाइड होगा 85 तो यहां कितना आगया आपका 85 अगया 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 अब हम फिर चलें फिर इसमें डिवाइड करना पड़ेगा यह फिर किससे डिवाइड होगा तीन से डिवाइड ने हुगा, अगर फिर तीन से डिवाइड हुआ होता तो यह पहले भी हो जागा, अब यह तीन से डिवाइड ने हुगा, अब किससे डिवाइड होगा फिर पीछे 5 है, यह फिर 5 से डिवाइड हो जाएगा, यह 5 से डिवाइड होगा तो आप इस 5 से विजन होगा माइनस करेंगे तो 8 माइनस 5 कितना आया 3 3 में 5 का भाग नहीं जाएगा इस 5 को नीचे लिए कराए तो कितना बना 35 इस 35 में 5 का भाग लगाए 7 बार जाएगा 5 7 जाए 35 और ये 0 5 से भाग लगाने पर कितना आया 17 तो ये जो 17 है ये यहां आगया अब इस 17 में किसका भाग लगे इस 17 में किसी का भाग नहीं लगेगा केवल इसका ही भाग इसमें लग सकता है तो हम जाए तो यहां पर 17 में इसका भाग लगा जे यहां 1 आगया ये आपका प्रोसेस पूरा हो गया यह सब आपने पूरु कक्षा में सिखा है गुणन खंड करना ठीक है? हमने 3825 के छोटे छोटे टुकड़ों में इसको बाड दिया है यह गुणन खंड हो गए फैक्टरस बंदें से अब क्या करेंगे जो हमारे फैक्टरस अब क्या करेंगे जो इफेक्टर्स हमारे बंदे हैं इनको हमें लिखना है अब इने अगर हमें लिखना है तो कैसे लिखेंगे तो देखिए यह हमारे पास है 3,8,2,5 ठीक है और यह 3,8,2,5 के जो गुणनखंड किये हैं वो क्या है उनको हम यह लिख दें तो क्या गुणनखंड आया हमारे पास 3 into 3 यह 3 हो गया यह 3 हो गया अब दो बार 5 है तो यह आया 5 into 5 और अंत में क्या है 17 है तो यह into हो गया 17 यह गुणनखंड हो गया अब इनको किसके रूप में लिखना है अब आच गुणनखंड दो के गुणनफर के रूप में आपको लिखना है चीक है तो रूप में लिखना है तो यह दिए 3 कितनी बार आ रहा है 2 बार तो यह होगा 3 to the power 2 5 कितनी बार आ रहा है बताइए कितनी बार है 5 5 into 5 दो बार 5 to the power 2 और इंटू क्या आगया 17 आगया ये है 3825 के क्या है अभाज्य गुणनखंड है क्या है ये 3825 के अभाज्य गुणनखंड है ठीक है तो अंत में आप लिख दोगे अतह 3825 के क्या अभाज्य गुणनखंड है अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए 3 to the power 2 into 5 to the power 2 into 70 ये बन गए आपके अभाज्य गुणनखंड और यही आपका इस पहले प्रश्न का आंसर है आगई बात समझ में हो गया clear बिल्कुल सिंपल तरीके से एक एक स्टेप मैंने आपको इसमें clear किया है अब अगला सम करेंगे उसमें हम ये काम लएं करेंगे जो मेंने तरब स्टेट में किया था ठीके अब अगला हम direct करेंगे अब यह जो अभाज्य गुणनखंड है इसको हम क्या बहते हैं इसको हम बोलेंगे prime factorization किसका prime factorization है 3a25 ठीके ये वर्ड्स भी आप दिमाग में रखी कि हमने क्या चीज़ कैलकूलेट किया है प्राइम फेक्टराइजेशन आप 3825 इसको हिंदी में वो रहे है 3825 के अभाज गुणनखंड इस तरह से हम अभाज गुणनखंडों को कैलकूलेट करेंगे चलिए तो आप इसको दिमाग में बिठाइए एक बार इसका रिडिंग कर लीजिए इसको समझ लीजिए उसके बाद हम चलते हैं इसी क्वेशन के एक अगले पार्ट है क्वेशन नमबर वन इसका पार्ट अगला जिसमें अब हम डारेक्ट सौल करेंगे ओके तो तयार रहे हम अब उस प्रशन को कर रहे जाएंगे